Hi my beautiful people, आप सब लोग कैसे हैं गाइस? आप सभी लोगों को navratri की बहुत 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 shubhkamnaayein गाइस। आज का जो वीडियो मैं बना रही हूँ वो आप सब लोगों के लिए इसी टॉपिक पे है कि आखिरकार इस navratri आपके घर में कौन सी नई खुशी आने वाली है, आपकी ज़िंदगी में कौन सी अपॉर्चुनिटी आने वाली है, क्या अच्छा होने वाला है और, अ, <clears throat> माता जो है वो आपकी ज़िंदगी के अंदर कौन सी नई चीज़, अ, किसी क्या ऐसी कोई सी नई शक्ति होने वाली है जिसका वो आपकी ज़िंदगी के अंदर प्रवाह करने वाली है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज मैंने यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं, दो पाइल्स रखे हुए हैं। पाइल नंबर वन जो कि है ओम, ठीक है, एंड, uh, पाइल नंबर टू जो कि है हमारा स्वास्तिक। ठीक है, आपको इन दोनों पाइल में से कोई एक पाइल सेलेक्ट करनी है। पूरा मेडिटेट करके अच्छे मन से एक बार चेक कीजिएगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं स्वास्तिक से। ओके, चलिए मैं इनको ना यहाँ रख देती हूँ। हम्म, सो शुरू करते हैं हम ओम से। आखिरकार, अ, क्या आया है पहले हम लोग चेक करेंगे। Okay, queen of wands, page of cups, page of wands and अरे वाह, गुड, <clears throat> वाओ गाइस, बहुत कुछ अच्छा होने वाला है आपकी ज़िंदगी में। फाइनली मुझे ऐसा लग रहा है कि काफ़ी समय से, काफ़ी एक्चुअली बहुत बहुत समय से ना आप कुछ अच्छा एक्सपेक्ट कर रहे हो अपनी ज़िंदगी में, बट कुछ अच्छा आपको दिख नहीं पा रहा था। फाइनली वो दिन आ गए हैं जब कुछ अच्छा आपको मिलने वाला है। एक बार मैं ना कार्ड्स को अरेंज कर लेती हूँ, ठीक है। श्री को ना मैं थोड़ा सा सरका देती हूँ। Okay, hmm, okay okay guys, I hope आपको सारे कार्ड्स एकदम, अ, ठीक तरीके से सीरीज वाइज शो हो रहे होंगे। और, अ, ये है कार्ड्स आपके एंजल गाइडेंस, अभी नहीं चेक करेंगे हम, इनको यहाँ पे रख देते हैं, फिर चेक करते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। तो जिन लोगों ने ओम का सिंबल चूज किया था, ठीक है, आपको पता है ओम बहुत बहुत बड़ा सिंबल है, ठीक है, यूनिवर्सल सिंबल है और ओम के अंदर कहते हैं कि सारी शक्तियां और, अ, सारे सिंबल्स की ताकत मौजूद होती है। तो अगर आपको कोई प्रेयर कभी, मैं ये टिप दे रही हूँ आप लोगों को <laughs> ठीक है, कभी आप लोग किसी जगह पे हो, आपको एंजाइटी डिप्रेशन हो रहा है या फिर कुछ भी आपको अजीब सा महसूस हो रहा है ना, तो ओम की चैंटिंग शुरू कर दिया करो। ये कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप किस जाति से हो, आप किस कम्युनिटी से हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कोई, अ, स्पेशली, वो नहीं लगा हुआ है कि भाई सिर्फ और सिर्फ हिंदू ही यूज़ कर सकते हैं, ये यूनिवर्सल सिंबल है, इसीलिए मैं बोल रही हूँ, ठीक है। फॉरेन में भी काफ़ी यूज़ होता है। तो आ, मैं आप लोगों को यही बोलूँगी, सजेस्ट करूँगी कि जब भी आप लोगों को थोड़ा सा नर्वस फील होता हो, आप एंग्जाइटी फील करते हो, क्योंकि मुझे लग रहा है pile नंबर वन बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी और डिप्रेशन फील करते हैं, तो आप लोगों को क्या करना ना, ओम की चैंटिंग शुरू कर देनी है, हैंड टू हैंड आपको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है जी। चलिए <clears throat> तो हमारे पास यहाँ पे ना एरीज, लियो, सजिटेरियस बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है एक्चुअली। स्कॉर्पियो भी फील हो रहा है और कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, ठीक है जी। स्कॉर्पियो मोस्ट है यहाँ पे। और मुझे ऐसा लग रहा है ना कि career को लेकर के आप लोग काफी ज्यादा परेशान चल रहे हो। career के अंदर किसी तरीके की रुकावट आ गई है, वो चीज खत्म नहीं हो पा रही है, मतलब एक मुसीबत खत्म नहीं होती कि दूसरी मुसीबत सामने आ जाती है, कुछ इस तरीके का मेरे को लग रहा है यहाँ पे, ठीक है जी। हम्म दूसरी चीज क्या फील हो रही है ना कि अगर मैं आपके रिलेशनशिप दोनों ही चीजों के बारे में बात करूंगी, ठीक है, पहले हम career का देख लेते हैं अच्छे से। तो गाइज आप काफी समय से कोई या तो जॉब ढूंढने की कोशिश कर रहे हो या फिर कुछ अच्छा महसूस करने की कोशिश कर रहे हो, कुछ अच्छा अचीव करना चाहते हो, कोई अपॉर्चुनिटी चाहते हो अपनी जिंदगी में, और वो ही आप लोगों को ना मिल नहीं पा रही है। तो आप ना काफी ज्यादा नर्वस फील करने लग जाते हो। देख रहे हो आप page of cups, page of cups is card for person जो कि एक बड़ी जॉब अपॉर्चुनिटी की खोज में लगा हुआ है, बट उसको कुछ भी मिल नहीं पा रहा है। तो मैं आपको यही बोलूंगी कि आपको इस navratri में ना, इन नौ दिनों में कोई बहुत बड़ी, कोई बहुत अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी मिलती हुई मुझे यहाँ पे दिख रही है, ठीक है जी। और दूसरी बात ये भी है कि queen of wands, that means कि काफी ज्यादा career ओरिएंटेड हो, काफी कुछ अच्छा अचीव करना चाहते हो अपनी जिंदगी में, बट नहीं कर पा रहे हो एज अनफॉर्चुनेटली। लेकिन हाँ, अब आपकी जिंदगी में ना बदलाव आने वाला है, बहुत जल्दी बदलाव आने वाला है। देख रहे हो आप यहाँ पे विक्ट्री का भी कार्ड है, ठीक है, victory with page of wands. तो डेफिनेटली कुछ तो ऐसा आपको अचीव होने वाला है ना अपने career में कि आप ऐसे बोलोगे कि वाओ, यही तो मुझे चाहिए था, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं love की, तो भी मुझे ऐसा लग रहा है कि हो सकता है आपके career की वजह से या किसी भी इस तरीके के इशू की वजह से या जो कोई भी इशू है आपकी जिंदगी में, आज मैं स्पेसिफिकली आपको बताऊंगी नहीं कि क्या इशू चल रहा है, आज मैं सिर्फ बताना चाहती हूँ कि क्या ब्लेसिंग्स आपकी जिंदगी में आने वाले हैं फॉर this navratri सीजन, ठीक है। तो मुझे ऐसा लग रहा है ना कि काफी समय से अगर आपकी love को लेकर के कोई प्रॉब्लम चल रही है, किसी भी तरीके का कोई भी प्रॉब्लम चल रही है, अगर किसी तरीके का कोई ब्लैक मैजिक चल रहा है, तो वो सब कुछ खत्म होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे ना डेविल का कार्ड है। तो मुझे ऐसा लग रहा है ना कि हो सकता है कई लोगों की जिंदगी में ब्लैक मैजिक ने ना तबाही ला रखी है, हो सकता है किसी ने कुछ कर रखा हो या फिर कुछ भी, कुछ भी ऐसा मुझे यहाँ पे महसूस हो रहा है, तो वो सब चीजें खत्म होने वाली हैं। याद रखना इस बार जो दशहरा आ रहा है ना, इस दशहरे को आपका अगर किसी तरीके का कोई किसी ने स्पेल किया हुआ है या किसी तरीके का किसी ने कोई ब्लैक मैजिक किया हुआ तो वो सब कुछ हट जाने वाला है, ठीक है। अगर मैं love लाइफ की बात करूं तो किसी भी चीज़ की वजह से अगर कोई रुकावट आ रही थी तो वो खत्म होने वाली है। कई लोगों के लिए ये navratri जो सात दिन है ना, ये यूनियन भी लेकर आएगा फॉर श्योर, ठीक है, यूनियन भी लेकर आएगा। देख रहे हो आप Ardhanarishvara, that means temperance card, reconciliation, okay. तो कई लोगों के लिए रिकंसिलिएशन भी लेकर आएगा। इन शॉर्ट अगर मैं बात बताने की कोशिश करूं, ये जो आपका रहेगा ना समय, navratri वाला समय जो आपका रहने वाला है ना, ये आपकी जिंदगी में एक तरीके की तरक्की करेगा, आपको है ना मोटिवेट करेगा कुछ अच्छा करने के लिए, कुछ बहुत बड़ा करने के लिए। आप बहुत ज्यादा ना अच्छा महसूस करोगे, एक तरीके की एनर्जी आएगी आपके अंदर, ठीक है। तो as for career aspect, as for your love aspect, मुझे ऐसा लग रहा है गाइस कि बहुत कुछ बदलने वाला है आपकी जिंदगी में। ये जो दशहरा आने वाला है ना, आपकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा बदलाव लेकर आएगा, ठीक है। chliye देख लेते हैं आखिरकार आपके एंजल मैसेज। सी, मैंने बोला था ना आप लोगों को, अभी बोला था ना कि बहुत बड़ा बदलाव लेके आने वाला, देख लो card, a personal issue reaches resolution, यानी कि कुछ तो ऐसा होने वाला है जो कि आ, सही होने वाला है। कोई भी इशू अगर आपकी जिंदगी में चल रहा है, मैंने बोला था ना कि कोई भी, चाहे love सिचुएशन में कोई भी इशू चल रहा है, चाहे career में कोई भी इशू चल रहा है, वो सब कुछ सही होने वाला है। Don't let your past hold you back, यानी कि जो भी गलतियां आपने अपने पास्ट में दोहराई है उन सारी गलतियों को नेग्लेक्ट करने की कोशिश करना, उन सारी गलतियों को दोबारा से दोहराने की कोशिश मत करना, ठीक है। सरेंडर टू द डिवाइन, यानी कि आप सिर्फ और सिर्फ हमेशा याद रखो, देखो ये जो हमारे दिन होते हैं, navratri के जो दिन होते हैं ना, ये हमें कुछ अच्छा सिखाने की कोशिश करते हैं, एक शक्ति का प्रवाह कराने की कोशिश करते हैं। कोशिश हमेशा ये रहती है कि आप हम पे बिलीव कर सको, ठीक है, किस पे, डिवाइन पे बिलीव कर सको, क्योंकि यूनिवर्स बुआ कौन है, वो भी तो एक तरीके से माँ ही है ना, ठीक है। और फिर है हमारे पास nothing is yet set in to the stone, यानी कि कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि एकदम परमानेंट हो गया, कुछ भी परमानेंट नहीं है, आप भी परमानेंट नहीं हो, मैं भी परमानेंट नहीं हूँ, कुछ भी परमानेंट नहीं है। परमानेंट है तो सिर्फ divine powers, okay, white magic, white aura, पिताजी, एंजल्स, यूनिवर्स बुआ, ठीक है, ये सब लोग क्या है ना, परमानेंट है। तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सरेंडर कीजिए डिवाइन को, सौंप दीजिए कोई भी किसी भी तरीके की अगर कोई दिक्कत चल रही है आपकी जिंदगी में, चाहे career को लेकर के, फाइनेंसेस को लेकर के, हेल्थ को लेकर के, क्योंकि मुझे लग रहा है कुछ लोगों के साथ में इशू हो सकता है हेल्थ को भी लेकर, क्योंकि जजमेंट का कार्ड है, वर्ल्ड का कार्ड है, तो वो सारी चीजें खत्म होने वाली। कई लोगों का मुझे ये भी लग रहा है ना कि हो सकता है कि आप लोग फॉरेन जाने का ट्रिप कर रहे हो बट नहीं जा पा रहे हो विद दिस वर्ल्ड कार्ड, वो चीज़ भी कंप्लीट हो जाएँगी। यानी कि भरोसा रखिए, जो चीज़ आपके लिए सही है वो आपके पास ज़रूर आएगी और इन नौ दिनों में मुझे आती हुई दिख रही है, ठीक है। अगर रिकंसिलिएशन के लिए परेशान हो, अगर वो इंसान आपके लिए मीन टू बी है, हमेशा याद रखना इस बात को, क्योंकि कई लोग आकर के कमेंट में बोलते हैं मैम मेरा रिकंसिलिएशन नहीं हुआ, इतने लोगों का रिकंसिलिएशन क्यों हो रहा है? अरे भाई आपके लिए जब वो इंसान सही नहीं है तो क्यों होगा रिकंसिलिएशन, ये बताओ, ठीक है। टेम्परेंस का कार्ड है, इफ अगर वो पर्सन आपके लिए परफेक्ट है तो वो पर्सन जरूर आएगा आपके पास में, ठीक है, इन नौ दिनों में। अब आपको कैसे रियलाइज हो, चेक कर लेना, अब्यूजिव तो नहीं है बंदा, ठीक है, तो डेफिनेटली फॉर श्योर वो आपका कार्मिक नहीं है, ठीक है। एंड uh, किसी भी तरीके का कोई भी प्रॉब्लम है वो रिजॉल्व होने वाला है गाइस, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, सब कुछ अच्छा हो रहा है, ओके। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। किसी भी तरीके की दिक्कत होती है let me know in comment section guys. और अगेन आप सभी लोगों को navratri की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Bye. Hi my beautiful pile number two. तो जिन लोगों ने ये ये वाला सिंबल चूज किया था, चलिए देख लेते हैं आखिरकार आपकी रीडिंग क्या आने वाली है। यहाँ पे मैंने इंडियन सेक्रेट से कार्ड्स लिए हैं, मोनोलॉजी से भी लिए हैं और TAROT तो है ही हमारे पास। चलिए पहले हम ना TAROT से देख लेते हैं क्या आता है। Okay, temperance, wow. <laughs> Fool, page of pentacles, page of swords. Okay, ये जो है डिवाइन की तरफ से मैसेजेस, ये हम बाद में चेक करेंगे रीडिंग के एंड में। Wow, lovers, okay, high priestess, आ गई माँ Durga, death and the fool again. Okay, life के अंदर कुछ बहुत बड़ा चेंज होने वाला है pile number two. I hope आपको कार्ड सीधे दिख रहे हैं, बिकॉज मैंने देखा है कई बार वीडियो में ना कार्ड टेढ़े हो जाते हैं। मैं अपनी रीडिंग्स में इतना खो जाती हूँ ना आप लोगों को बताने में कि मैं कार्ड्स देख नहीं पाती हूँ। आई होप अभी ठीक है कार्ड्स, राइट। चलिए, तो जिन लोगों ने स्वास्तिक के सिंबल को चूज किया था, चलिए देख लेते हैं आप लोगों के रीडिंग में क्या आने वाला है। ये एंजलिक कार्ड जो है, डिवाइन के कार्ड्स हैं, ये हम थोड़ी देर बाद चेक करेंगे, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे है कौन कौन, Aries, Leo, Sagittarius. Sagittarius importantly mainly show हो रहा है, स्कॉर्पियो मेनली शो हो रहा है, जेमिनाई, ठीक है, and Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius तीनों है, लेकिन Gemini, Scorpio and Sagittarius, Gemini, Scorpio, Sagittarius, ये मुझे मेनली यहाँ पे शो हो रहे हैं। ओके, अच्छा जी, चलिए बताना शुरू करती हूँ यहाँ पे क्या सी, सीन है, क्या सिनेरियो है।
ओके गाइज, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि काफी समय से आप किसी तरीके के, एक तरीके के भंवर से में फंसे हुए हो, आपको समझ में नहीं आ रहा कि आखिरकार क्या इसका क्या सोल्यूशन निकलना चाहिए। आपको ये एक्चुअली में आप फिक्स नहीं कर पा रहे हो कि मुझे ये चीज़ चाहिए या ये चीज़ चाहिए, ठीक है। अब ये या तो career में भी हो सकती है क्योंकि career के भी कार्ड्स हैं, वैसे love के कार्ड्स यहाँ पे ज़्यादा हैं। हो सकता है pile नंबर टू जिन लोगों ने स्वास्तिक का सिंबल चूज किया था उन लोगों की ज़िंदगी में love को लेकर के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स चल रही हैं, ठीक है। तो मैं आप लोगों को ये बोलूंगी कि आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स है ना वो सॉल्व होने वाली है। पूछो क्यों? क्योंकि यहाँ पे टेम्परेंस का कार्ड है with death card, high priestess card. हो सकता है किसी तरीके का कोई मदर इशू चल रहा हो आपकी जिंदगी में, मदर की वजह से आपके और आपके पर्सन के रिलेशनशिप में किसी तरीके का कोई डिस्प्यूट आ रहा हो, या फिर ऐसा हो सकता है कास्ट वगैरह का कास्ट वगैरह का इशू हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि पेरेंट्स मान तो रहे हैं लेकिन मैरिज डेट कोई फिक्स ही नहीं हो पा रही है, यानी कि कोई भी इशू हो सकता है। आज मैं आप लोगों को इशू नहीं बताऊंगी, आज मैं आप लोगों को ये बताऊंगी कि एक्चुअल में आ, कौन सी ऐसी ब्लेसिंग है जो आपके पास आने वाली है for this Navratri season. Okay, तो मुझे ऐसा लग रहा है ना गाइस, अगर आप कोई न्यू अपॉर्चुनिटी खोज रहे थे, अगर आप किसी क्रश को मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे थे या फिर किसी न्यू पार्टनर को मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे थे, तो वो पर्सन आपके पास आने वाला है, ठीक है। अगर आपको नहीं पता आपका कोई न्यू पार्टनर कौन होने वाला है, सिर्फ आप स्क्रिप्टिंग करते हो, लिखते रहते हो कुछ ना कुछ अच्छा पाने के लिए, तो वो आपके पास आने की कोशिश हो रही है। अगर आप बहुत समय से यूनियन का वेट कर रहे हो, रीयूनियन का वेट कर रहे हो, क्योंकि मुझे लग रहा है हो सकता है pile नंबर टू जिन लोगों ने चूज किया है ना वो लोग ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप में हो सकते हैं। तो अगर आप लोग ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप में हो, आपको परमानेंटली पता है अच्छे तरीके से, तो हो सकता है कि आप लोगों का रीयूनियन होने की डेट्स बहुत ज्यादा नजदीक आ गई हैं। हो सकता है आपको वन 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 बहुत ज्यादा दिख रहा है, फोर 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 बहुत ज्यादा दिख रहा है, हो सकता है नाइन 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 बहुत ज्यादा दिख रहा है आप लोगों को, ठीक है। किसी तरीके का अबेंडेंस आ सकता है आपकी जिंदगी में, पेरेंट्स की हेल्थ को लेकर के आप खुशी फील कर सकते हो। And the most important thing मुझे लग रहा है ना कि अगर आप career से परेशान हो तो आपको कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी आती हुई मुझे फील हो रही है with this page of pentacles card. ऐसा तो कुछ आपकी जिंदगी में होने वाला है ना जिससे आप एक तरीके से एनर्जेटिक फील करोगे, आपको ऐसा महसूस होगा कि वाओ मुझे यही तो चाहिए था जिंदगी में, और चाहिए क्या था, ठीक है। तो कुछ तो ऐसा बड़ा होने वाला है ना आपकी जिंदगी में इन नौ दिनों में कि आप बहुत ज्यादा हल्का महसूस करोगे, बहुत ज्यादा ना लाइट फील करोगे, आपको ऐसा लगेगा कि thank God finally ये मेरी जिंदगी में हुआ, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो आ, आपकी जिंदगी में ना, आपकी जिंदगी में बहुत ऐसे लोग हैं जो कि बैक बाइटर्स हैं, ठीक है, जो कि ऐसे लोग हैं काफ़ी ज़्यादा ना आपको इन्फ्लुएंस करते हैं, नेगेटिव चीज़ों के अंदर धकेलने की कोशिश करते हैं। हो सकता है कि ऐसे लोग हों जो आपको मतलब कोई भी एडिक्शंस जो जितने भी होते हैं, अब आप लोगों को नाम पता है, मैं लेना नहीं चाहती, तो उन सारे एडिक्शंस में आपको घेरने की कोशिश करते हो। तो ऐसे लोगों का खात्मा होने वाला है, सब कुछ अच्छा होते हुए दिख रहा है मुझे। इन नौ दिनों में आपके अंदर इतनी शक्ति आएगी, हाई प्रिस्टेस का कार्ड है, आप इतने ज़्यादा एलिजिबल बनोगे ना कि आपको ये महसूस होने लगेगा कि मुझे किसी ऐसे इंसान की ज़रूरत नहीं है जो मुझे कंट्रोल करे, मैं खुद अपने में माहिर हूँ, मैं अपने में खुद में ही ना ब्लेस्ड हूँ। और मुझे क्या फील हो रहा है ना, कुछ तो नया शुरुआत होने वाली है आपकी ज़िंदगी में। अगर काफ़ी समय से सूनी पड़ी हुई ज़िंदगी, कोई न्यू पर्सन नहीं है, तो वो आने आ सकता है आपकी ज़िंदगी में। पास्ट पर्सन का वेट कर रहे हो, उसे मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो, तो वो पर्सन आ सकता है। क्योंकि यहाँ पे ना डेथ का कार्ड है, दैट मीन्स कि something good and something blissful is just going to be happen soon. Okay, chliye देख लेते हैं आखिरकार आपके एंजल्स क्या बोल रहे हैं। टाइम फॉर हीलिंग, यानी कि आपको अभी सिर्फ और सिर्फ मेडिटेट करना है। फिर है हमारे पास have faith in your dreams, यानी कि आपको क्या करना है ना गाइस, यकीन रखना है, विश्वास रखना है। फिर है हमारे पास a time to give rather than take, यानी कि देना आपको जरूरी है लेने से पहले। And then we have it's time to take action, यानी कि अगर किसी भी चीज के अंदर आप रुके पड़े हो ना बहुत समय से, तो अब रुके मत रहो, आगे बढ़ो थोड़ा सा। तो मैंने वही बोला, हो सकता है ये डिवाइन की तरफ से मैसेजेस हों कि डिवाइन आपके लिए कोई एक्शन लेने वाली है जल्दी, ठीक है। तो आ, यहाँ पे एरीज भी है, और देखो एरीज बहुत ज्यादा मेजर है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं तो यही बोलूंगी आप लोगों को कि कुछ बहुत अच्छा आपकी ज़िंदगी में मोमेंटम बनने वाला है, कुछ तो ऐसा होने वाला है ना जो कि आपकी ज़िंदगी में एक तरीके का सुकून लेकर आएगा, ठीक है। देख रहे हो आप कितने खूबसूरत कार्ड आए हैं आपके लिए। तो pile नंबर टू, मुझे तो ऐसा लग रहा है ना कि जो लोग काफ़ी समय से वेट कर रहे हैं ना, खासकर ट्विन फ्लेम जर्नी वाले, उन लोगों के रियूनियन हो सकते हैं। और ये रियूनियन होते हुए मुझे दिख रहे हैं कि दशहरे के आसपास हो जाएंगे, ठीक है, यानी कि navratri खत्म होते होते होते। आ, मुझे ऐसा भी लग रहा है pile नंबर टू जिन्होंने भी चूज करा है ना, काफी लोगों ने फास्ट भी रखे हैं, तो आप लोगों को इन सब चीजों का फल मिलेगा फॉर श्योर, जरूर से जरूर मिलेगा। बस आप लोगों को थोड़ा सा होप रखना है, अपने आप में पॉजिटिविटी रखनी है, ठीक है। तो गाइज यही थी आप लोगों की रीडिंग। बहुत कुछ अच्छा बदलते हुए दिख रहा, देख पा रही हूँ मैं, काफी कुछ बदलने वाला है। वैसे यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड नहीं है, but I don't know why मुझे वो वाइब्स फील हो रही हैं that व्हील ऑफ फॉर्चून भी होना चाहिए था। <laughs> ठीक है, चार चांद लग जाते। तो अपना ध्यान रखिएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिएगा, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगेन मैं आप सभी लोगों को बोलूंगी कि आप सभी लोगों को navratri की बहुत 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 shubhkamnaayein। चलिए अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।